सिहोल के इच्छावर्थान अंतरगत ग्राम मुंडला के सरपंच पती की दबंगई का मामला सामने आया है सरपंच पती के लास पटेल ने गाउं के ही रमेज एवं उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दी है जिसका वीडियो सोसल मेडिया में खूब वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में आप साप साप सुन सकते हैं कि किस तरह से सरपंच पती दलित परिवार को गाली एवं जान से मारने की धमकी दे रहा है इसके बाद रमेज एवं उनका परिवार का फिडरा एवं सहमा हुआ है पूरे मामले की सिकायत रमेज ने पुलिस थाना इचावर में की है इचावर पुलिस ने भी सरपंच पती कैलास पटेल के उपर ऐसी एक्ट सहीद विभन धाराओं में केस तर्च कर लिया है दबंग कैलास पटेल की दबंग नहीं कया पहला मामला नहीं है पूरो में भी इचावर थाना में कई मामलों में के उपर केस तर्च है विरा 24 नूज के लिए सी होल्स पवर महे सुडिक रिपोर्ट माविर नहीं है अज ही गाड़ना सामको में देखने हुआ यहां से तमारी बाउंदर नियुक्त कर लो जो भी आए महारफोन लगाई तो के नाम है अपको सुनिता भाई क्या घटना हुई आपको सब्सक्राइब के लाश्पटल हो आए तो उसने क्या न्यावनी किया आये तो जैसाया से माभेन की गाली खूब गंदी गंदी बखते हैं और गाली बखने के बाद में तुमको मार दूंगी तुमको रहने नी दूंगी तुमको यहां से ही भूंक देते हैं तो परिवार भार हुआ पूरे परिवार में लुल यहरे हुए वह भागताक हुए वह नहीं सादह को ओकि तूमको तुमको तुमको में ऌत शर्पंजी घतना उपनिगा और ते shops لا यहां षा आरे गा यालenci उसने बूला ए तुमको आए तो फूर इना न अच्छाइब करता है रमीष चोहां निवासी मूडला उनके द्वारा लिखे शिकायद दी गई है कि गाउं के पटेल द्वारा उनको गाली गलवेट की गई है पर दर्ज किया रहा है मैं कुन कुन सी धारा हो में किस दर्ज वी दिवात में जो लिखी है उस हिसाब से धाराएं लगाई जाएंगे